बिस्कुट का मतलब क्या है? बिस्किट का मतलब क्या है? विस्की किट। विष मतलब जहर की किट मीन्स बिस्किट।
ये क्या कर रही हो? दिख नहीं रहा है क्या तन्ने? भजन कर रही हूँ, सत्संग कर रही हूँ। उसी दिन मुझे कह रही थी, ताना मार रही थी कि spirituality और ये सब क्या फॉलो कर रही हो। हाँ तो तेरी तरह पाखंडी ना हूँ ना मैं, सही मायनों में भजन कर रही हूँ, भक्ति कर रही हूँ। अच्छा जी, ऐसे कौन से बाबा को सुन के तुम इतनी कॉन्फिडेंट और अनभक्त हो गई हो? जरा मुझे भी बताओ क्या नाम है इनका, मैं भी तो सुनूं। अब तो पता करना ही पड़ेगा गाइस कि कौन से नए बाबा आ गए मार्केट में।
बिस्कुट जिसमें विष कूट कूट के भरा हो वो बिस्कुट।
उड़ते उड़ते सूत्रों से पता चला है कि आजकल मार्केट में एंट्री हुई है एक नए बाबा की, और ये है none other than Aniruddhacharya A K A Pookie Baba. YouTube में इनके मोर देन 14 मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, तो आप समझ सकते हैं कि ये कोई छोटे-मोटे बाबा नहीं है, बहुत सारे फॉलोवर्स हैं इनके। लेकिन हाल ही में इन्होंने सुर्खियां पकड़ी मीम्स के थ्रू, जब ये अपने कंट्रोवर्शियल और, आ, सो कॉल्ड फनी स्टेटमेंट्स के वजह से वायरल हो गए। तो मैंने भी अभी तक उनकी सारी क्लिप्स देखी नहीं है, मेरे पास आई है क्लिप्स जो कि मुझे देखनी है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है उनकी क्लिप्स को देखने के बाद वो आपके साथ शेयर किया जाए और हम साथ बैठ के देखें कि भाई ये बाबा कह क्या रहे हैं।
फनी लाइफ एडवाइस के पीछे है कई प्रॉब्लमेटिक चीजें जिसके बारे में Pookie maharaj बात करते हैं। वैसे जब उनसे पूछा गया कि एक महिला लड़के को कैसे जन्म दे, तो देखो उन्होंने कौन सा फॉर्मूला बताया।
ये शुरू कब होगा? जिस दिन महिला का टाइम स्टार्ट हुआ है पीरियड, उस दिन से पहली रात, दूसरी रात, तीसरी रात, चौथी रात छोड़ के पांचवी रात गर्भाधान हुआ तो बेटी, छठी रात हुआ बेटा, सातवीं रात हुआ बेटी, आठवीं रात हुआ बेटा।
सेक्स डिटेक्शन के बारे में बता रहे हैं यार ये। What the
अब इस बात का कोई लॉजिकल सेंस नहीं है क्योंकि ऐसा कोई साइंटिफिक एविडेंस है ही नहीं जो कोरिलेट करे कि एक लड़की का पीरियड कब होता है और उसके बच्चे का जेंडर क्या होगा।
मतलब ये यहाँ पे सीधे सीधे सेक्स डिटेक्शन के बारे में बता रहे हैं जो कि इलीगल है इंडिया में, और ये कह रहे हैं कि लड़कियों के पीरियड्स के क्या सिक्स्थ डे के बाद सेक्स किया तो क्या होगा, बेटी होगी, और सेवेंथ डे किया तो बेटा होगा। मतलब कोई लॉजिक है इस बात का?
कोई सेंस है इस बात की?
दूसरे वीडियो में एक लड़के से उन्होंने पूछा कि अगर वो पढ़े लिखे हैं तो उनको बताए कि 70 में क्या जोड़कर वो 17 हो जाएगा।
सत्तर में क्या जोड़ें कि सत्रह हो जाए?
<laughs> ओके,
फास्ट।
माइनस के 53।
अरे माइनस प्लस नहीं लगेगा यार, आप जोड़ना है घटाना नहीं है। हम बोल रहे हैं जोड़ो प्लस करो। सत्तर में क्या जोड़ दें कि सत्रह हो जाए? आपकी मात्रा जोड़ दो हो जाएगा।
अरे कहना क्या चाहते हो?
व्हाट?
मतलब मुझे शौक लग रहा है अभी, मैं भूल जाऊंगी, मतलब फिलॉसफी वेदांत वगैरह अभी सब भूल जाऊंगी। यार कौन जा रहा है यार इनके आश्रम में इनसे कथा सुनने के लिए? <laughs> मतलब 70 में आ की मात्रा जोड़ दो तो 17 हो जाएगा।
जाए ये महाराज उनको एक पढ़ा लिखा मूर्ख बुलाते हैं। कहाँ के महाराज हुए ये? और इसी तरह ये महाराज महिलाओं के बारे में कई भद्दी चीजें बोलते हैं।
सीरियसली
जरूरत से ज्यादा सुंदरता गुण नहीं है, दोष है। एक ही धर्म है नारी का, केवल पति की सेवा।
व्हाट? हाँ मतलब अभी समझ आ रहा है, मतलब कहाँ से सोच आ रही है ना पूरे देश में हमारे, ये सब जो भी हो रहा है ना अभी, जो पूरा सीन चल रहा है। मैं ये नहीं बोल रही डायरेक्टली ये जिम्मेदार है, लेकिन अब समझ आ रहा है भाई कहाँ से पूरा माहौल चल रहा है। मतलब ये अपने आप को धर्म गुरु बता रहे हैं, मतलब आप समझ रहे हैं धर्म गुरु मतलब इतनी बड़ी बात, मतलब धर्म को क्यों बदनाम कर रहे हो यार? किसी की भी सेवा क्यों करनी है, मतलब पत्नी, पत्नी की भी क्यों करनी है और पति की भी सेवा क्यों करनी है, मतलब और ये कौन है मतलब बताने वाले?
पर शायद Pookie maharaj ने साइंस पढ़ी नहीं थी, इसी वजह से वो बोलते हैं कि एक तोला घी जलाने से एक टन ऑक्सीजन पैदा होता है।
और घी, एक तोला घी जब जलता है तो एक टन ऑक्सीजन पैदा होती है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, साइंस कहता है।
वाह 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 वाह। मतलब ऑब्वियसली अगर साइंस किसी ने भी स्कूल में ना थोड़ा बहुत भी पढ़ा होगा, थोड़ा भी किसी ने साइंस पढ़ा होगा ना मन से, तो उसको ये पता होगा कि किसी चीज़ को जलाने के लिए ऑक्सीजन लगती है भाई। कंबशन का जो प्रोसेस होता है उसमें ऑक्सीजन यूज़ होती है और उसके बाद चीज़ें जलती हैं। तो ये <laughs> कहाँ से लॉजिक आ गया कि एक तोला घी को आप जब जलाओगे तो उसमें से ऑक्सीजन निकलती है। वाह, मतलब यहाँ पे लोग जो हैं वीगनिज्म फॉलो कर रहे हैं, वेजिटेरियन बन रहे हैं, है ना, ताकि एनिमल क्रुएल्टी रोकी जा सके, क्लाइमेट चेंज को रोका जा सके। और ऐसे टाइम पे Pookie maharaj खुद स्पिरिचुअल लीडर होके ये चीज़ प्रमोट कर रहे हैं कि गाय के दूध के घी को जला के ऑक्सीजन निकलती है। वाह, हो गया, मतलब सुन के मैं बिल्कुल कान से खून निकल गया मेरे।
क्योंकि लोगों ने Pookie maharaj को सर पर चढ़ा दिया है, इस वजह से वो कुछ भी बोले लोग उनकी बात मान जाते हैं। अब आपको कई चीजें इन महाराज के बारे में बहुत फनी लगेंगी, पर फनी और डेंजरस के बीच में जो लाइन है वो बहुत ही पतली है। एक बैठक में इन महाराज से पूछा गया कि गाय का मूत्र पीने से फायदा क्या होता है।
एग्जैक्टली।
महाराज ने जवाब दिया कि एक बहुत बड़ी डिजीज सॉल्व हो सकती है। कौन सी डिजीज?
कैंसर, जिसका लगभग कोई इलाज नहीं है, उस कैंसर जैसी बीमारी से कोई बचा सकता है तो गाय का मूत्र बचाता है।
क्या बोलूँ मैं यार, और मतलब कैंसर वो बीमारी जिससे लिटरली पूरी दुनिया अभी सफ़र कर रही है, ठीक है, मेडिकल साइंस उसका इलाज ढूंढने में लगा हुआ है, लोगों की लिटरली लाइफ जा रही है इस बीमारी के वजह से। और ये इंडिया में भी एक बहुत ही बढ़ती हुई बीमारी देखी गई है। उसके इलाज के लिए बाबा क्या बता रहे हैं कि गौमूत्र पी लो। वाओ, मतलब क्या बोलूँ मैं यार, मतलब इस चीज़ के लिए तर्क भी आप कैसे दे सकते हो?
प्रॉब्लम और बढ़ जाती है जब ऐसे बाबाओं को क्रेडिबिलिटी मिल जाती है, और ये क्रेडिबिलिटी मिलती है जब कई न्यूज़ चैनल्स उनको इनवाइट करने लग जाते हैं।
हमारे साथ सीधे अनिरुद्धाचार्य महाराज जी जुड़ चुके हैं।
सीरियसली
बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत प्रणाम है महाराज जी।
आर भारत,
धन्यवाद। जब ऐसी चीजें होती है ना तो अपने परिवारों में बुजुर्गों को कन्विंस करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उनका जवाब होता है कि न्यूज़ वालों ने भी उस बाबा को बुलाया है, कुछ सोच समझ के ही बुलाया होगा।
एग्जैक्टली आर भारत, ठीक है, जो कि एक रिनाउंड न्यूज़ चैनल है इंडिया का, ठीक है, इतना बड़ा चैनल, ठीक है, बुला रहा है पूकी बाबा को, है ना, अपने शो में, वो भी प्राइम टाइम में।
कुछ भी,
और क्या बोल रहा है, प्रणाम महाराज, हमारे जो हैं भाग्य धन्य हो गए कि आप हमारे शो में आए, आप हमारे चैनल में आए।
बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत प्रणाम, बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत प्रणाम।
आई मीन what, ये जो न्यूज़ एंकर्स हैं जिन्होंने बुलाया है, या जो भी जो एडिटर इन चीफ है जिन्होंने इनवाइट किया है, ठीक है, पूकी बाबा को, इन्होंने क्या सर्च नहीं किया था कि ये कैंसर के बारे में ऐसी बातें कह रहे हैं, लड़कियों के बारे में ऐसी बातें कह रहे हैं कि एक आइडियल पत्नी वो है जो कि अपने पति की सेवा करे, पैर दबाए।
कि जैसे एक गीता में भजन दिया है कि कर्म करेजा फल की इच्छा मत कर इंसान। तो मैं ये जानना चाहता हूँ जैसे कि मैं पढ़ाई कर रहा हूँ और अगर मुझे यही नहीं मालूम कि बीएड करके मैं क्या बनूंगा, मैं पढ़ाई करता चला हूँ, पढ़ा कर, करता चला उससे कुछ फ़ायदा है ना? कुछ नहीं है ना। इस चीज़ का मुझे निवारण चाहिए सर आपसे। मैं फर्रुखाबाद चल के आया हूँ, मैं एक साहित्यकार हूँ,
आपने अपना हर कर्म किया, आपने अपनी फैक्ट्री डाली, आपने अपना बिजनेस किया, तो आप कर्म ही तो कर सकते हैं ना। उसका रिस्पॉन्स कितना आएगा, प्रॉफिट कितना होगा, क्या वो आपके हाथ में है?
पर वो सर प्रकृति का नियम हो जाता है, प्रकृति जो चाहेगी वो होगा फिर।
तो प्रकृति मीन्स ईश्वर, प्रकृति मीन्स परमात्मा। हम हिंदू लोग किसकी पूजा करते हैं? प्रकृति की तो करते हैं, नदियों की, पहाड़ों की, समुद्र की, वृक्षों की।
जी
हम कर्म कर सकते हैं। आपकी पत्नी गर्भवती हो जाएगी तो आप माता पिता का कर्म है कि आप दोनों ने मिलकर एक सुंदर से बीज को बो दिया है जो एक स्त्री के गर्भ में पल रहा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल जी।
अब बच्चा क्या होगा, बेटा होगा कि बेटी होगी, अंधा होगा कि लंगड़ा होगा, वो आपके हाथ में नहीं है।
Wait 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 wait, अभी तो पिछले वीडियो में बोल रहे थे बाबा कि लड़कियों के पीरियड्स के छठवें दिन सेक्स किया तो लड़की होगी, सातवें दिन किया तो लड़का होगा, आठवें दिन किया तो लड़की होगी।
छठी रात हुआ बेटा, सातवीं रात हुआ बेटी, आठवीं रात हुआ बेटा।
और अभी यहाँ पे बोल रहे हैं कि कर्म तो आप कर सकते हो, फल आपके हाथ में नहीं होता। जैसे कि आपने और आपकी वाइफ ने जो है एक सुंदर सा बीज डाल दिया तो लड़की होगी कि लड़का होगा, इसके बारे में आप कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि फल आपके हाथ में नहीं है। मतलब खुद ही की बात को खुद ही कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं।
कुछ भी।
मतलब इस बाबा को खुद ही क्लियर नहीं है इनके कॉन्सेप्ट्स की इन्होंने पहले क्या बोला था और अब क्या बोल रहे हैं। मतलब चरण स्पर्श, चरण स्पर्श प्रणाम है भाई इनको। मतलब इनको प्रकृति क्या है, परमात्मा क्या है, उसका ही जो क्लियर डिफरेंस है वही नहीं पता है और ये अपने आप को गीता विशेषज्ञ बता रहे हैं। एक जगह पे बोल रहे हैं कि कर्म फल ये खुद पहले से निर्धारित कर सकते हैं और एक जगह बोल रहे हैं कि आपके हाथ में कुछ होता नहीं है। एक जगह बोल रहे हैं कि कर्म फल जो है वो ईश्वर के हाथ में होता है, भगवान के हाथ में होता है, और दूसरी जगह बोल रहे हैं कि ईश्वर का मतलब प्रकृति, परमात्मा का मतलब भी प्रकृति, तो कर्म फल आपके हाथ में नहीं है। मेरे तो कान से खून आ गया है गाइस, मतलब मैं लिटरली शॉक में जा चुकी हूँ। बस मीम के नाम पे, कॉमेडी के नाम पे आप किसी भी बाबा की बात पे यकीन मत कीजिए। जस्ट बिकॉज ऐसे कुछ एक दो बाबा हैं जो कि धर्म को बदनाम कर रहे हैं, भगवत गीता को बदनाम कर रहे हैं, ऐसे बाबाओं की बातें सुन के आप पूरी गीता को ही खराब मत समझिए, पूरे सनातन धर्म के कॉन्सेप्ट को ही खराब मत समझिए। भगवत गीता के कॉन्सेप्ट्स बहुत ही ऊंचे हैं, उपनिषद के कॉन्सेप्ट्स बहुत ही ऊंचे हैं, सनातन धर्म के कॉन्सेप्ट्स रियली अगर आप समझ रहे हैं ना लॉजिक लगा के, तो वो बहुत ही ऊंचे हैं और वो इज्जत के अधिकारी एक्चुअली में हैं। लेकिन जस्ट बिकॉज कुछ ये जो लोग हैं इन्होंने तोड़ मड़ोड़ के उन कॉन्सेप्ट्स को शोकेस किया है, पब्लिक के सामने गलत अर्थ बताए हैं, जिसके वजह से आज ये हालत है कि जो नई पीढ़ी आ रही है या कुछ रेशनल थिंकिंग वाले लोग आ रहे हैं, साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू को सपोर्ट करने वाले लोग आ रहे हैं, वो धर्म से दूर होते जा रहे हैं। So that was it for this video. Future में ऐसी ही और बाबाओं को भी हम डीबंक करते रहेंगे हमारे चैनल में, तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना मत भूलिएगा और आप बेल आइकन को भी क्लिक कर सकते हैं अगर आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस चाहिए तो।